हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके ही चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे OVI vs WEF के बीच जो मैच होने वाला है The Hundred Men का। इस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी। इस वीडियो में आपके साथ स्मॉल लीग की टीम प्लस ग्रैंड लीग की टीम प्लस बाय की पिक्स आपके साथ शेयर करने वाला हूँ और रेन की न्यूज़ बताने वाला हूँ कि रेन होगी या नहीं होगी और मैच कितने ओवर का हो सकता है। तो उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत जरूरी है, जिसका नाम है Fantasy Doctor. आपको स्क्रीन पर नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा, सेम नेम से हमारा टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है। पर आपको हमारे टेलीग्राम के जो रियल और ओरिजिनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना है, आपको सिंपली करना क्या है कि वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे इस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको आपको ज्वाइन कर लेना है। तो एक चीज़ आपको जरूर ध्यान रखनी है, अगर आपको हमारे टेलीग्राम के रियल और ओरिजिनल चैनल से जुड़ना है तो आपको हमारे टेलीग्राम के आ, जिन लिंक जो वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में दिया है तो उसी का यूज़ करना है, तभी सही चैनल के साथ जुड़ पाओगे, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल्स आपको टेलीग्राम पे मिल सकते हैं Fantasy Doctor के नाम से। तो इसलिए लिंक का ही यूज़ करना जो वीडियो के नीचे कमेंट में दिया है टेलीग्राम से जुड़ने के लिए। देखो इस मैच में जो बाई की पिक्स मेरे अकॉर्डिंग रह सकती है वो ये है, बाकी इसको मैं वीडियो के एंड में एक्सप्लेन करूंगा। और जिनको नहीं पता बाई की पिक्स होती क्या है तो ऊपर आपको यहाँ पे व्हाइट कलर का कुछ दिखाई दे रहा होगा, जैसे इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ एक नीचे वीडियो ओपन हो जाएगी, उस वीडियो क्लिक करके पूरा देख लेना, आपको समझ आ जाएगा बाई की पिक्स होती क्या है। तो फिलहाल इस पार्ट को मैं वीडियो के एंड में एक्सप्लेन करने वाला हूँ जो बाई में इन्वेस्ट करेंगे। अब बात की जाए यहाँ पे जो मैच है यहाँ पे वेन्यू रहने वाला है वो है केनिंगस्टन ओवल, लड़का लंदन लंदन का ग्राउंड है। और रेन के चांसेस बताता आपको है क्या, एक्चुअली जो ग्यारह बजे तो मैच स्टार्ट होने वाला नाइट के हमारे, और बट वहाँ पे होगा क्या कि ग्यारह बजे से पहले थोड़ी बहुत रेन होगी, बट ग्यारह बजे के बाद कोई रेन नहीं है। तो अगर थोड़ा ग्राउंड छोट गीला वीला होगा तो थोड़ा डिले हो सकता है मैच, अदरवाइज आपको पूरा मैच देखने को मिल सकता है। ठीक है, बाकी बात किया तो एक्सपेक्टेड स्कोर डेढ़ सौ से ऊपर आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। और बाकी जो प्लेइंग इलेवन रह सकते हैं इनकी जो लास्ट मैच में रही थी वो ये है। कुछ प्लेयर्स जो इंडिया के टूर, इंडिया और West England, India versus England का टेस्ट मैच हो रहा है उसके लिए जो अवेलेबल नहीं होंगे, जॉनी बेस्ट और ओली पोप। बाकी जो लास्ट मैच में टीम ने बैटिंग ऑर्डर प्लेइंग इलेवन खिलाई थी वो ये थी, टॉम बेंटन ओपन करने आएगा, विकेट कीपिंग करेगा टीम के लिए और इंपॉर्टेंट भी रहेगा आपके लिए, क्योंकि टॉम बेंटन ने अभी रिसेंट में टी ट्वेंटी ब्लास्ट में सेंचुरी लगाई है। और दूसरी बात की जाए तो <clears throat> इसको अभी रिसेंट में जो श्रीलंका सीरीज थी उसमें वनडे सीरीज में स्क्वाड में ऐड भी किया था और अच्छा प्लेयर है, <clears throat> destructive है, ओपन करेगा, अगर चलेगा तो अच्छी इनिंग कवर कर सकता है। बाकी विकेट कीपर तो कैचिंग स्टंपिंग के भी पॉइंट देगा। बाकी कुछ मैचेस अच्छी फॉर्म में नजर नहीं आए, बट अच्छा नाम है, अच्छा प्लेयर है और डेफिनेटली होप करते हैं अच्छी इनिंग खेल सकता है। बाकी है जोशुआ कॉब के बारे में बात करें तो जोशुआ कॉब नॉर्थ नॉर्थ हैम्पटन के लिए खेलता है और काफ़ी मतलब बोल सकते हो कि उनकी टीम का सबसे बेस्ट बैट्समैन है, one of the best batsman में आता है नॉर्थ हैम्पटन का। बट जैसे लास्ट वाले मैच में थोड़ा जल्दी आउट हो गया, फ्लॉप रहा, तो स्मॉल लीग में इतना सेफ नहीं मानूंगा, बट ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हैं। अगर टीम किसी प्लेयर से ओपन करवा रही है तो उसके बाद पूरे पास यहाँ पे सौ बॉलें अवेलेबल है, जिससे कि वो इनिंग्स को अपने अकॉर्डिंग खेल सकता है, ठीक है। तो इसलिए मैं ग्रैंड लीग में ज़्यादा रिकमेंड करूँगा, स्मॉल लीग में शायद इसलिए नहीं करूँगा क्योंकि हमारे पास और भी अच्छे ऑप्शन अवेलेबल है, तो इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा जोशुआ कॉप को आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। नॉर्थहैम्पटन का one of the best player में से आता है जोशुआ कॉप। बाकी बेन डकेट अपनी फॉर्म में चल रहा है, हर मैच में रन मार रहा है, लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, इंग्लैंड के लिए टेस्ट मैच भी खेल चुका है, तो कहीं ना कहीं बेन डकेट को मैं मिस नहीं करना चाहता क्योंकि इन फॉर्म प्लेयर है। बाकी आता है यहाँ पे ग्लेन फिलिप्स, अभी इस सीजन मतलब इस सीजन ही अभी तक इस टूर्नामेंट में मान के चलो एक भी अच्छी इनिंग आई नहीं है फिलिप्स के बल्ले से, बट <clears throat> मैं इसको जरूर लूँगा क्योंकि मैं इसको बता सकता हूँ आपको कि वन ऑफ दी मैं बोल सकता हूँ कि अभी रिसेंट में न्यूजीलैंड के लिए one of the destructive batsman में से आता है और ऐसा प्लेयर है जो world wide most of the tournament खेल चुका है, कैरिबियन प्रीमियर लीग है, सीपीएल खेल चुका है और अभी ये खेल रहा है यहाँ पे, और न्यूजीलैंड की जो होती है डोमेस्टिक वहाँ खेलता है, ये तो काफ़ी डिस्ट्रक्टिव प्लेयर है। और इसी साल स्टार्टिंग में वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सेंचुरी भी लगाई है। और सबसे खास बात यह है कि part time medium fast bowling भी कर लेता है किसी किसी मैच में, तो कहीं ना कहीं फिलिप्स अगर चलेगा तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट बन जाएगा। तो फिलिप्स को मैं मिस नहीं करना चाहता क्योंकि <clears throat> पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर लेता है और डिस्ट्रक्टिव बैट्समैन है टी ट्वेंटी ऐसे फॉर्मेट में। बाकी आता है एल ड्यूप्लॉय जो कि डर्बी शायर का प्लेयर है, अच्छा खेला लास्ट मैच में, बट स्मॉल लीग में शायद को इतना प्रेफर ना करूँ क्योंकि हमारे पास और अच्छे और बड़े नाम प्लेयर अवेल बड़े नामी प्लेयर अवेलेबल है और मैं भी टीम इसका बैटिंग ऑर्डर ऊपर नीचे कर सकते हैं, इसलिए मैं इसको स्मॉल लीग में इतना प्रेफरेबल नहीं करने वाला। बाकी मैं मैथ मैथ कृतली यहाँ पे दोनों सेम टीम के लिए खेलते हैं टी ट्वेंटी ब्लास्ट में, ये ऑलराउंडर है, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करने वाला है, लेग स्पिन बॉलिंग करेगा प्लस बैटिंग से काफ़ी अच्छा हिटर है और लास्ट मैच में हिटिंग भी अच्छी करी और विकेट भी निकाला। और नीशम ने अपने आप को लास्ट मैच में थोड़ा नीचे डिमोट करा, तो होप करता हूँ कि आज वाले मैच में नीशम अपने आप को ऊपर प्रमोट करे क्योंकि नीशम बोल सकते हैं कि वर्ल्ड क्लास प्लेयर है, इंटरनेशनल का काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है, क्लीन हिटर है और उतना ही अच्छा डेथ ओवर में बॉलिंग भी कर लेता है। तो कहीं ना कहीं नीशम को टीम में से मिस नहीं मत करना, भले इसका बैटिंग ऑर्डर लास्ट मैच में नीचे रहो, वाइस कैप्टन से वगैरह भी दे सकते हो। बाकी रेयान हिंगिस ग्लश का मिडल ऑर्डर का ऑलराउंडर है, <clears throat> मिडल ऑर्डर पे खेलता है और काफ़ी बोल सकते हो कि आप उनकी टीम में टॉप टू ऑलराउंडर जैसे बैनी होवल हो गए, उसके बाद बोलो तो यहाँ पे रयान हिंगिस को मैं रेटिंग करूँगा उनकी टीम से, काफ़ी अच्छा प्लेयर है और बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट कर सकता है। बट इनके पास इतने बड़े बड़े प्लेयर, इतने नामी प्लेयर अवेलेबल है और बैटिंग ऑर्डर ज़्यादा नीचे है, तो इसलिए उतना मौका नहीं मिल पाएगा हिंगिस को। तो अगर आप ग्रैंड लीग में रिस्क लेने का शौक रखते हो तब ट्राई कर सकते हो। बाकी <clears throat> स्मॉल लीग के लिए सिर्फ मैं इसीलिए नहीं ट्राई कर रहा क्योंकि बॉलिंग में भी इसको शायद पूरे ओवर ना मिल पाए, बॉलिंग मतलब बीस बॉल होती है वो ना मिल पाए, और बैटिंग में भी अगर बोलोगे थोड़ा नीचे है बैटिंग ऑर्डर। बाकी है काइस अहमद जो लेग स्पिनर है अफगानिस्तान का, पहले मैच में चार विकेट निकाली थी, प्लस बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट करता था, इसलिए मैं जिसके साथ जाने वाला हूँ। बाकी जेक बॉल फास्ट बॉलर है, इंग्लैंड के लिए इंटरनेशनल खेल चुका है। बाकी है David Payne left arm fast bowler, T twenty blast में खेलता है।
अब जो डेथ ओवर्स मान के चलो 80 से 100 बॉल के बीच का जो स्पेयर्स होने वाला है वो है डेथ ओवर्स। वहाँ डेविड पेन, देन यहाँ पे है यहाँ पे जैक बॉलर, यहाँ पे जिमी नीशम बॉलिंग करते हुए नजर आ सकते हैं। जो बाहर प्लेयर बैठ सकते हैं वो है यहाँ पे प्लंकेट, कॉकबेन और यहाँ पे डेविड लॉयड। तो प्लंकेट से मैं होप करता हूँ अगर टीम चाहे तो एक चेंज करके प्लंकेट को खिलाना चाहे तो एक एक्स्ट्रा बॉलर जो मेन बॉलर उसकी जगह खिला सकते हैं, जैसे बैक जैक बॉल की जगह खिलाना चाहे तो खिला सकती है, हिंगिस के साथ खिलाना चाहे तो खिला सकती है, क्योंकि आपको याद हो 2019 में जब जब वर्ल्ड कप जीती है इंग्लैंड की टीम, उसमें प्लंकेट ने मैच विनिंग परफॉर्मेंस की थी, तो बहुत अच्छा वैरायटीज़ वगैरह स्लो रन अच्छी डालता है, तो कहीं ना कहीं प्लंकेट इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो इनकी टीम से इंपॉर्टेंट प्लेयर बोलोगे तो मेरे को लगता है टॉम बेंटन इंपॉर्टेंट रहेगा, डकेट, फिलिप्स, नीशम, किर्तली, देन यहाँ पे है काइस अहमद। तो ये कुछ प्लेयर है जिनको इंपॉर्टेंस आप दे सकते हो टीम में। अब बात करें ओवीआई की टीम के बारे में तो जेसन रॉय ओपन करेगा विल जैक्स के साथ। लास्ट मैच में अच्छी परफॉर्म करी, इंटरनेशनल लेवल का प्लेयर है, बड़ा नाम है, बड़ा प्लेयर है, तो इसलिए टीम में जरूर रखना। इवन वाइस कैप्टनसी और कैप्टनसी भी दे सकते हो। बाकी यहाँ पे है विल जैक्स के बारे में तो off spin part time bowling करता है, प्लस ओपन करा है लास्ट मैच में, और आपको शायद नहीं पता सरे के लिए ओपन करता है टी ट्वेंटी ब्लास्ट में, बट अभी तक फ्लॉप रहा है काफ़ी लंबे टाइम से, एक बड़ी इनिंग आई नहीं है जैक के बल्ले से, और इस टूर्नामेंट में तो खास करते फ्लॉप रहा है, बट रिकमेंडेशन रहेगी कि ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना है। बाकी है Sunil Narine, bowling plus batting दोनों करेगा, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए एक अच्छी पिक रहेगी, क्योंकि यार वर्ल्ड वर्ल्ड क्लास प्लेयर है और आईपीएल में इतना एक्सपीरियंस है, इंटरनेशनल में इतने विकेट्स निकाले, बड़े बड़े प्लेयरों का आउट किया है, तो नारायण के बारे में बोल नहीं सकता कि आपको कि ड्रॉप करना है, तो ड्रीम में जरूर लेना है, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी देनी है। इंग्राम को ले सकते हो अपनी टीम में, और मे भी शायद बैटिंग ऑर्डर ऊपर नीचे हो सकता है, क्योंकि कई केसेस में सैम बिलिंग्स अपने आपको ऊपर प्रमोट करता है क्योंकि कैप्टन है, तो ऊपर नीचे हो सकता है, इसलिए कॉलिन इंग्राम को मैं शायद उतना रिकमेंड नहीं कर रहा अभी स्मॉल लीग के लिए, क्योंकि इस सीजन जो टी ट्वेंटी ब्लास्ट भी गया है उसमें सिर्फ एक आधी मैच इसमें अच्छा परफॉर्मेंस करा है, अदरवाइज कॉलिन इंग्राम का सीजन ठंडा ही गया है, तो उतना मेरे को परफॉर्मेंस से एक्सपेक्टेशन मार सकता है, बट हमारे पास और अच्छे ऑप्शन अवेलेबल, तो हम कहीं ना कहीं उनको ज़्यादा बेटर पिक करने की कोशिश करेंगे। बाकी है सैम बिलिंग्स जो कि कैप्टन है, प्लस विकेट कीपर है, कैचिंग स्टंपिंग के पॉइंट देगा, प्लस कंसिस्टेंट बैट्समैन है, पहले मैच में अच्छी बैटिंग करी, इंग्लैंड के लिए इंटरनेशनल खेलता, तो कहीं ना कहीं मैं जाने वाला हूँ यहाँ पे सैम बिलिंग्स के साथ। और आपको शायद नहीं शायद नहीं पता तो कॉलिन इंग्राम अफ्रीका का प्लेयर है। बाकी आता है लॉरी इवेंस, आ, इसको मैं बोल रहा हूँ हमेशा पहले मैच से अगर टीम को खिलाना है तो इसको ऊपर बैटिंग करवाए, अदरवाइज इवांस का कोई रोल नहीं है नीचे, क्योंकि ये आते ही शॉट्स नहीं मार सकता, इसको पहले सिंगल डबल खेलने की जरूरत है, फिर आके जब ये सेट होता है तब रन मारता है, तो इसलिए ये वेस्ट है नीचे खिला रहे हो तो। बाकी जॉर्डन क्लार्क अच्छा है, ठीक ठाक ऑलराउंडर है, बट कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस नहीं देता, इसलिए मैं इसको इतना रिकमेंड नहीं कर रहा। बाकी है यहाँ पे टॉम करन, जिसने लास्ट मैच अच्छी परफॉर्मेंस दी, पहले मैच भी अच्छी परफॉर्मेंस दी, तो ऐसे कहीं ना कहीं टीम में जरूर पिक करना, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट कर रहा है। बाकी लास्ट मैच में Tabraiz Shamsi number one T twenty bowler अभी रिसेंट में जो है वो है इंटरनेशनल में, तबरेज शमशी लास्ट मैच में खेला, विकेट नहीं मिली, आधे लोग इग्नोर करेंगे, but number one T twenty bowler international level में, तो मैं टीम में जरूर लेके जाऊंगा, लेफ्ट आर्म चाइना मैन बॉलर है, तो जरूर लेना टीम में। बाकी यहाँ पे है शाकिब महमूद, जो कि मैं बोलूँगा विकेट टेकर बॉलर बोल सकता हूँ मैं इसे, ऐसा कोई मैच नहीं आता है, सिर्फ एक आधा मैच छोड़ दो जहाँ एक दो विकेट ना निकाले, तो इसलिए मैं जरूर जाने वाला हूँ। और अभी रिसेंट पाकिस्तान वाली सीरीज़ में क्या परफॉर्मेंस दी, इसकी वजह से इसका कॉन्फिडेंस भी बूस्ट हो रखा है, जिसके कारण हर मैच में विकेट निकाल भी रहा। बाकी यहाँ पे रीस टॉपली 2016 के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में टीम का स्क्वाड का पार्ट था, बट अब उतना एक्सपेक्टेशंस नहीं है क्योंकि रेगुलर रन को ज़्यादा विकेट्स निकालते हुए देखा नहीं है टोपली को। बाकी बात करें डेथ ओवर्स में, मतलब 80 से बॉल 100 बॉल के बीच में टॉम करन, शाकिब मोहम्मद और टोपली बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे। बाकी नेथन सॉटर को लास्ट मैच में बाहर बैठा है, जो कि लेग स्पिनर बॉलर है मिडिल सेक्स की टीम का। बाकी जॉर्डन कॉक्स है, ब्रेंडन ग्लोवर जो नीदरलैंड का प्लेयर है, और यहाँ पे एलेक्स ब्लेक जो कैंट का प्लेयर है। इनकी टीम से जो इंपॉर्टेंट प्लेयर बनते हैं बनते हैं Roy, Narine, Billings, Tom Curran, Tabraiz Shamsi और शाकिब महमूद। तो ये कुछ बारह प्लेयर अवेल, छः प्लेयर अवेलेबल है। देखो जो मैंने टीम क्रिएट की है, मेरे अकॉर्डिंग टीम ये बन सकती है। आपको मैं रीजन बता हर प्लेयर को लेने का, फटाफट से बात करते हैं। फटाफट से मैं आता हूँ यहाँ पे विकेट कीपिंग में बेस्ट तो खेलने वाले नहीं, मैं बिलिंग्स और बेंटन दोनों के साथ गया हूँ। बाकी यहाँ पे रॉय के साथ गया हूँ, डकेट के साथ गया हूँ, फिलिप्स के साथ आप चाहो तो यहाँ पे इंग्राम को पिक कर सकते हो। मैं फिलिप्स को ज़्यादा प्रेफर करूँगा क्योंकि फिलिप्स ज़्यादा डेंजरस है और प्लस पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर लेता है। यहाँ पे लॉरी वैंस का बैटिंग ऑर्डर नीचे इसलिए मतलब इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। प्लोय ठीक है, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, बट मैं बैटिंग में ये तीन रखूँगा। बाकी आते हैं यहाँ पे नारायण है, नीशम है और यहाँ पे है मेरा ऑलराउंडर सेक्शन में अगर आप चेक करना चाहो ग्रैंड लीग में, आप स्मॉल लीग में क्रेथली को जा, जा सकते हो क्योंकि आधी मेजोरिटी ऑफ जनता भी जाएगी इसके साथ। बाकी ग्रैंड लीग में आपको जरूर रिकमेंड करूँगा, वो है यहाँ पे Will Jacks. Joshua को आप ओपन करा है उस केस में ग्रैंड लीग का ऑप्शन। और मैंने जैसे बोला हिंगिस और क्लार्क को बैटिंग बॉलिंग का उतना टाइम मतलब उतना अपॉर्चुनिटी नहीं मिल पाएगी, इसलिए उतना सेफ नहीं रहने वाले। तो फिलहाल मेरे अकॉर्डिंग ये दो ही रहेंगे ऑलराउंडर। बाकी बॉलिंग मैंने टॉम करन, कायस अहमद और नीचे लिया मैंने तबरेज़ शमशी और यहाँ पे लिया मैंने शाकिब महमूद। बॉलिंग में आप चाहो तो किसको पिक कर सकते हो, वहाँ पे है जेक बॉल को, ठीक है। बाकी फिलहाल मैंने जो लिया ये है कैप्टनसी मैंने दिया नारायण को, वाइस कैप्टनसी दिया मैंने रॉय को। आपका कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के ऑप्शन है जेम नीशम और है Tom Banton, inform player Ben Duckett, तो इन पे ध्यान दे सकते हो आप। और थोड़ा रिस्क लेना है ग्रैंड लीग में तो वह है तबरेज़ शमशी और टॉम करन। फिलहाल मैंने स्मॉल लीग की टेम्परेरी टीम बता दी आपको मैंने क्या है। अब ग्रैंड लीग की टीम वन के बारे में बात करें तो मैंने विकेट कीपर सेम रखा है, मैंने कॉलिन इंग्राम को रखा है। किसकी जगह, बेन डकेट की जगह, क्योंकि बेन डकेट इन्फॉर्म है। अगर ग्रैंड लीग में रिस्क लेना है तो आपको बेन डकेट की जगह मैंने कॉलिन इंग्राम को पिक करा है। अगर कॉलिन इंग्राम डकेट फ्लॉप होगा तो काफ़ी लोगों की टीम में होगा, तो हमें हमारी अगर रैंक बूस्ट हो सकती है। बाकी मैंने कैप्टनसी इसको वाइस कैप्टनसी नीशम, Will Jacks को लिया है और यहाँ पे मैंने I think एक प्लेयर मिस कर दिया, तबरेज़ शमशी। आप यहाँ पे तबरेज़ शमशी को ले सकते हो। यहाँ पे मैंने ग्रैंड लीग की टीम वन में कायस अहमद की जगह, क्योंकि मैं कायस अहमद से ज़्यादा रेटिंग करूँगा तबरेज़ शमशी को, ठीक है। बट फिलहाल आप ये ग्रैंड लीग की टीम वन में सकते हो। ग्रैंड लीग की टीम टू के बारे में बात करें तो ग्रैंड लीग की टीम टू मेरी ये रहेगी। यहाँ पे मैंने वाइस कैप्टनसी इसको दिया बेंटन को, यहाँ पे बिलिंग्स की जगह मैंने यहाँ पे एक्स्ट्रा बॉलर लिया यहाँ पे क्रेतली को। बाकी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी इसको दी है। नारायण को मैंने रखा है, यहाँ पे मैंने बॉलिंग में वही सेम रखा है। बाकी एक चेंज आप जरूर करना चाहो तो कर सकते हो। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी तो मैंने इनको दिया और एक एक्स्ट्रा टीम बना के आप वाइस कैप्टनसी यहाँ पे टॉम करन, तबरेज़ शमशी को जरूर ट्राई करना, क्योंकि बॉलिंग सेक्शन में ज़्यादा कोई ध्यान देगा नहीं और ऐसे प्लेयर है जो बैट ये करन तो ऑलराउंडर का रोल प्ले कर सकता है और शमशी बॉलिंग से काफ़ी अच्छे दो तीन विकेट निकाल सकता है।
बाकी जो आपको फाइनल टीम आपको small league plus grand league की अपडेटेड टीम आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे अपडेट मिल जाएगी, तो जरूर ज्वाइन कर लेना टेलीग्राम को। उसका लिंक आपको वीडियो के नीचे कमेंट में मिल जाएगा, तो कमेंट से लिंक, कमेंट के लिंक के थ्रू ही आप टेलीग्राम से जुड़ना, तभी सही चैनल के साथ जुड़ पाओगे। अब आते हैं बाई की पिक के ऊपर। देखो बाई के पिक्स मेरे अकॉर्डिंग जो रहेगी यहाँ पे जिमी नीशम है, क्योंकि मुझे कहीं ना कहीं लगता है बीस बॉल, पंद्रह से बीस बॉल डालेगा, एक आधा विकेट लेता है, पाँच छः डॉट डालता है और बैटिंग आती है, अगर पंद्रह बीस पच्चीस रन भी, बीस पच्चीस रन भी स्कोर कर जाए तो हमें प्रॉफिट दे सकता है। दूसरा है टॉम करन, बीस बॉल पूरा डालेगा, एक विकेट ले जाए, एटलीस्ट दो विकेट होप करते हैं कि दो विकेट जरूर निकालेगा। साथ ही बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट कर रहा है और एक आधा कैच करता है, कुछ डॉट डबल डालता है तो कहीं ना कहीं टॉम करन भी बन जाता है इंपॉर्टेंट। सुनील नारायण के बारे में बात करें तो यहाँ पे सुनील नारायण को मैं ऊपर टीम बैटिंग का प्रमोट भी कर रही है, पंद्रह बीस रन होप करते हैं कि मार जाए और बॉलिंग में अगर बीस बॉल डालता है एक आधा विकेट भी निकाल जाए और थोड़ा अच्छा दिन रहा दो तीन विकेट भी निकाल सकता है और एक आधी कैच कर जाए, कुछ डॉट बॉल डाल जाए, तो यहाँ पे तीसरा ऑप्शन है। देन तबरेज शमशी जो बॉलिंग का ऑप्शन है, बीस बॉल मुझे कहीं ना कहीं पता है कि जरूर डालेगा ये और दो विकेट निकाल जाए बीस बॉल पे, एक आधा कैच कर जाए, कुछ डॉट बॉल डाल जाए तो हमें प्रॉफिट अच्छा खासा दे सकता है। तो ये मेरी चार बाई की मीडियम पिक्स रहने वाली इस मैच में। बाकी फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना, सब्सक्राइब का रेड बटन नीचे दिखाई दे रहा होगा उसको दबा देना और घंटी दबाना ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन और मैसेज आपको सबसे पहले आए जब भी वीडियो अपलोड करूँ। दोस्तों और फ्रेंड के साथ जरूर शेयर कर सकते हो। कमेंट में कोई भी क्वेश्चन पूछो मैं रिप्लाई करूंगा जब भी रीड करूंगा। और टेलीग्राम चैनल कैसे ज्वाइन करना, वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, देन उसको ज्वाइन कर लेना। तो एक चीज़ जरूर ध्यान रखना है कि टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल वाले चैनल के साथ जुड़ना है तो आपको वीडियो के नीचे कमेंट में जो लिंक दिया उसी का यूज़ करना, तभी सही चैनल के साथ जुड़ पाओगे। तो मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।